मुझे पूरा विश्वास है कि आप सब छः महीने में एक बार नियमित रूप से अपने डेंटिस्ट के पास अवश्य जाते होंगे। और अब तो मौसम बदल रहा है और त्योहारों का मौसम भी शुरू हो चुका है। दिवाली, गुरुपूरब, क्रिसमस जैसे त्यौहार और फिर एक नया साल। ये सभी त्यौहार अपने रिश्तेदारों, अपनों और दोस्तों के साथ घुलने मिलने और पार्टी का अवसर लेकर आते हैं। आप सभी बहुत खुश होंगे, निश्चित रूप से बहुत प्रसन्न होंगे। आपके साथ साथ आपके टेस्ट बड भी प्रसन्न होंगे और हर पल का आनंद लेने की प्लानिंग बना रहे होंगे। नए नए पकवान, मिठाइयाँ की तो जैसे बाहर आने वाली है, लेकिन इस बीच पता है कौन डरा हुआ बैठा होगा? बेचारे अपने दांत और मसूड़े आने वाले हमले के डर से कांप रहे होंगे। जी हाँ, आपको मैं डरा नहीं रही हूँ, लेकिन वार्न कर रही हूँ। फिर बाद में मत कहिएगा कि डॉक्टर ने हमें कुछ बताया नहीं।
Dental Talk इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए तथा लाइक और शेयर कीजिए। दांतों की बीमारियों से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए।
मैं Dr. Chaitali आपका अपने Dental Talk इस चैनल पर स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप सब खुश, स्वस्थ और मुस्कुराकर अपना जीवन बिता रहे होंगे। इन सभी त्योहारों की आपको शुभकामनाएं देते हुए ये एपिसोड आगे बढ़ाती हूँ। ज़रा रुकिए, क्या आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है? और हाँ, यदि आपको ये एपिसोड पसंद आए और ये बहुमूल्य जानकारी सबके साथ शेयर करें। व्यूअर्स, दांतों की चिकित्सा महंगी नहीं है, लेकिन आपको ज़रा सी लापरवाही महंगी पड़ सकती है। मेरी सलाह माने और ये वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखिए। यकीन जानिए आपके दांत आपको धन्यवाद देंगे और आपका बटुआ यानी कि पर्स भी। त्योहारों पर अच्छी ओरल हाइजीन बनाए रखने के लिए कुछ वैल्यूएबल सुझाव देने वाली हूँ। रिसर्च से ये पता चला है कि हर पांचवा व्यक्ति दिन में एक बार से कम ब्रश करने की बात स्वीकार करता है। रीज़न कुछ भी हो। और मज़े की बात यह है कि वन थर्ड लोग किसी भी त्यौहार या फैमिली फंक्शन से पहले अपने दांतों की ब्लीचिंग यानी वाइटनिंग ज़रूर कराते हैं, लेकिन फिर क्या वो भूल जाते हैं कि ओरल हाइजीन को मेंटेन भी रखना होता है। अपने दोनों हाथों की दस उंगलियों की तरह मेरे दस इजी सुझावों का पालन करके आप भी अपनी सफ़ेद चमकदार मुस्कान या अपने दांतों और मसूड़ों के स्वास्थ्य से समझौता किए बिना सभी त्योहारों का पूरी तरह से आनंद ले सकते हैं। सबसे पहला, टीथ फ्रेंडली हेल्दी फूड ही खाएं। दांत के लिए ऐसे फूड को अवॉइड करें जैसे कि candy, cookies, chocolates, ice cream, चिपचिपा या फिर हार्ड या फिर क्रंची खाना। मीठा भोजन स्वादिष्ट तो होता है, लेकिन ये सब आपके दांतों और मसूड़ों के मित्र बिल्कुल भी नहीं है। और अगर आपके दांतों पर कैप लगाई है तो ऐसी चीज़ें खाने की वजह से वो कैप निकल सकती है।
दूसरा, अपने डेली ओरल हाइजीन रूटीन का पालन करें और जितना हो सके आपको अपने इस डेली रूटीन से चिपके रहना है। त्योहारों की भाग दौड़ में दिन में दो बार flossing, ब्रश करना और नमक वाले गुनगुने पानी से गागल करना या फिर लिस्ट्रिन जैसे माउथ वॉश से कुल्ला करना, ये आपके डेली शेड्यूल का सबसे मज़ेदार हिस्सा नहीं हो सकता, लेकिन आपके दांतों और मसूड़ों के लिए बहुत ज़रूरी है ना। अब केवल थोड़ी सी एक्स्ट्रा प्लानिंग और एफर्ट्स के साथ आप ओरल हेल्थ का ख्याल रख के खुद पर ही एहसान करेंगे। ये आपके लिए त्योहारों और छुट्टियों का समय हो सकता है, लेकिन आपके दांतों और मसूड़ों के लिए छुट्टियों का मौसम नहीं है। तीसरा, रोज़ाना खूब पानी पिए। पीने के पानी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। पानी आपकी त्वचा को ताज़ा, हाइड्रेटेड और दाग धब्बों से मुक्त रख सकता है। पानी आपके सांसों को तरोताज़ा कर सकता है और पाचन आदि में सहायता कर सकता है। लेकिन पानी के सबसे अच्छे लाभों में से एक ये है कि ये ताज़े बने बैक्टीरिया को साफ कर सकता है, ताकि आप एक सुबह दांतों में दर्द और डेंटिस्ट के पास इमरजेंसी विजिट के साथ न उठें। पानी में फ्लोराइड जैसे कंटेंट होने की वजह से आपके दांत कैविटी से फ्री हो सकते हैं। चौथा, कभी भी अपने दांतों को एक टूल या लीड ओपनर के रूप में इस्तेमाल न करें। बिलीव मी, वे अच्छे टूल यानी उपकरण नहीं बन सकते हैं। बोतल, package, snack packet, stapler pin जैसी चीज़ों को खोलने के लिए अपने दांतों का उपयोग करना कैसे अच्छा हो सकता है? क्योंकि समय के साथ जैसे एक्शन आपके दांतों के इनेमल और अधिक नाजुक किनारों को कमज़ोर कर देगी, जिससे दांतों में क्रैक आ सकता है या फिर वो टूट भी सकता है। फिर क्यों अपने फेस्टिवल का मज़ा किरकिरा करें? पांचवा, दालचीनी में एक ऐसा गुण होता है जो आपकी सलाइवरी ग्लैंड यानी कि लार ग्रंथि को एक्टिवेट करता है। ये कैविटी बनाने वाले बैक्टीरिया को नष्ट भी कर सकता है। जब हम खाते पीते हैं तो लार मुंह में बनने वाले एसिड को फिर से संतुलित यानी कि बैलेंस करने में काम करती है। दांतों को ब्रश करने के बीच बैक्टीरिया दूर रखने के लिए ये एक शानदार तरीका है। और हाँ, दालचीनी आपकी सांसों को अधिक समय तक तरोताज़ा रख सकती है, खासकर जब आपने लहसुनी भोजन किया हुआ है। छठा, यदि आपने पूरे साल अपने दांतों को सफ़ेद करने और चमकाने में समय लगाया है तो आप रेड वाइन या क्रेनबेरी जूस से दूर ही रहे, क्योंकि ये ड्रिंक आपके दांतों को दागदार कर देंगे। अपने दांतों को सफ़ेद रखने के लिए हल्के रंग का यानी कि क्लियर ड्रिंक्स ही सिलेक्ट करें। आठवां, क्यों ना आप पार्टियों के लिए टूथ क्लीनिंग किट हमेशा साथ रखें, जिसमें टूथब्रश, डेंटल फ्लॉस हो। अपने बैग में कुछ इंटरडेंटल पिक्स डालें। इन्हें दांतों के बीच और मसूड़ों की रेखा के नीचे के एरिया तक पहुंचने के लिए डिज़ाइन किया गया है।
वे नियमित ब्रश करने की तुलना में आपके दांतों की सतह का 40 परसेंट अधिक साफ कर सकते हैं। अब आपको फ्लेक्सिबल इंटरडेंटल पिक्स भी मिलते हैं जो मसूड़ों पर कोमल होते हैं और एक नॉन स्लिप ग्रिप भी रखते हैं, इसलिए आप किसी भी फंसे हुए भोजन को सावधानी से और आसानी से हटा सकते हैं, दांतों के बीच को साफ कर सकते हैं। नौवां, स्विश स्विश यानी कि गागल। खाने के बाद पानी से मुंह धोने से दांतों के बीच फंसा हुआ खाना साफ हो जाएगा। आप माउथ वॉश से भी कुल्ला कर सकते हो। और सबसे आखिरी वाला दसवां, अपनी जीभ की उपेक्षा न करें, यानी कि अपनी टंग को निगलेक्ट ना करें। यदि आप लेट भोजन के बाद सांसों की बदबू से परेशान हैं तो अपनी जीभ की सतह से पट्टिका को हटाने में मदद करने के लिए एक टंग क्लीनर का यूज़ कर सकते हैं, जो सांसों की बदबू का कारण बन सकता है। तो व्यूअर्स, फंक्शन और गेट टुगेदर में भाग लेते समय अपने स्वास्थ्य पर नज़र रखना न भूलें। साथ ही साथ कैविटी मुक्त यानी कि कैविटी फ्री फेस्टिवल का आनंद लेने के लिए अपनी ओरल हेल्थ पर ध्यान दें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ।